नमस्कर बच्चो आज हम पढ़ेंगे पाठ संख्या 5 विश्य हिंदी यह हिंदी व्याकरण का एक पाठ है और पार्ठ संख्या है 5 कक्षा दूसरी पाठ का नाम है बच्चो लिंग क्या नाम है पाठ का? लिंग अर्थात जेंडर इस पाठ के माध्यम से हम यह जानेंगे कि लिंग किसे कहते हैं, लिंग के कितने परकार होते हैं खांजी बच्चो क्या नाम है पाठ का पाठ का नाम है लिंग अर्थात जेंडर इस पाठ के माध्यम से हमें यह पता चलेगा कि लिंग किसे कहते हैं लिंग के कितने परकार होते हैं और कौन सा शब्द स्त्री जाती के लिए प्रयोग में लाया जाता है और कौन सा शब्द प पाट के माध्यम से जाने की लिंग क्या है बच्चो आप चानती हैं कि हमारी भाषा के शब्द पुरुष और स्त्री जाती का ग्यान कराती हैं किसका क्यान करवाती हैं पुरुष जाती और स्त्री जाती का बोध या ग्यान कराती हैं आओ सुनो और समझो कि कौन से शब्द प पूरुष जाती के लिए करते हैं और कौन से शब्दों का परियोग हम स्त्री जाती के बारे में करते हैं और इस पार्ट के माध्यम से हमें यह पता चलेगा कि पूरुष जाती और स्त्री जाती के लिए किन शब्दों का परियोग किया जाता है देखिए पढ़िए और समझे हाँ जी बच्चो यहाँ एक और फिर्स पिक्चर दिखाई गई है फर्स पिक्चर में देखो इसमें क्या है लड़का, उसके बाद गायक, उसके बाद नाना, पिता, मोर यह क्या है इन शब्दों से पुरुश जाती पता चलता है इसका पता चलता है, मेल का अर्थात, पुरुष जाती का पता चलता है, लड़का, गायक, नाना, पिता, मोर, ये क्या है, पुरुष जाती का बोध कराती है, और उसके साथ साथ बच्चो, नीचे देखो, यहाँ लड़की, गायका, नानी, माता, मोरनी, ये किसका बोध करव स्त्री जाती का इन शब्दों से हमें किसका पता लगता है स्त्री जाती का पता चलता है जिन शब्दों से पुरुष्या स्त्री होने का पता चलता है उसे क्या कहते हैं उसे लिंक कहते हैं जिन शब्दों से पुरुष्या स्त्री जाती का बोध होता है स्त्री होने का पता चल उन्हें क्या कहते हैं उन्हें लिंग कहते हैं जैसे पहले पिक्चर में हमने देखा था ना लड़का लड़की लड़का क्या है पुरुष जाती कै तो अर्थात वो पुलिंग और लड़की क्या है स्त्री जाती की है अर्थात स्त्री लिंग हाँ जी बच्चो लिंग के दो परकार होती है पहला है पुलिंग और दूसरा है स्त्री लिंग क्या है पहला पुलिंग और दूसरा कौन सा है स्त्री लिंग लिंग के दो परकार होती है जिन शब्दों से पुरुश या स्त्री जाती का पता चलता है उन्हें लिंग कहते हैं, लिंग के दो परकार होते हैं, पुलिंग और स्त्रीलिंग हाँ जी बच्चो, जिन शब्दों से पता चलता है कि वे पुरुष जाती के हैं, उन्हें पुलिंग कहते हैं जिन शब्दों से पुरुष जाती के बारे में पता चले कि वो शब्द पुरुष जाती के हैं तो उन्हें क्या का जाता है? उन्हें पुलिंग कहा जाता है जैसे हमने पढ़ा था पहले पिक्चर में देखा था ना लड़का, गायक, नाना, पिता, मोर ये किसके हैं? ये पुरुष जाती के हैं तो इसलिए इन्हें क्या कहा जाता है? इन्हें पुलिंग कहा जाता है जो शब्द पुरुष जाती के अंतरगत आते हैं या पुरुष जाती के हैं तो उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें पुलिंग कहते हैं जिन शब्दों से पता चलता है कि वे पुरुष जाती के हैं, उन्हें क्या कहा जाता है, उन्हें पुलिंग कहा जाता है, क्या कहा जाता है बच्चों, पुलिंग कहा जाता है, जिससे पुरुष जाती का पता चले, उन्हें पुलिंग कहा जाता है, येस, उसके बाद क्या है बिटा जी उसके बाद है स्ट्री लिंग जिन शब्दों से यह पता चलता है कि वे स्ट्री जाती के हैं उन्हें क्या कहते हैं उन्हें स्ट्री लिंग कहते हैं जिन शब्दों से पता चले कि वे पुरुष जाती के हैं उन्हें पुलिंग कहते हैं और जिन शब्दों से यह पता चलता है कि वे स्ट्री जाती के हैं तो उन्हें क्या कहते हैं स्ट्री लिंग कहते हैं जैसे पिक्चर में हमने देखा था लड़की, गाईका, नानी, माता, म ये सब क्या है स्त्री जाती का बोध कराती है इसलिए इने स्त्रीलिंग कहते हैं कुछ अन्या पुलिंग वै स्त्रीलिंग शब्द कौन कौन से आओ बच्चे उधान के द्वारा समझें जैसे पुलिंग में क्या जाएगा दुलहा उसका स्त्रीलिंग क्या होएगा दुलहन उ गुडिया, चिड़ा, चिड़िया, दिब्बा, बिबिया, माली, मालिन, पती, पतनी, बैल, गाएं हाजी ये पुलिंग थे और उनके साथ साथ उनका क्यात बताया गया है? स्त्रीलिंग जैसे हाथी, हतनी, नाग, नागीन, उट, उटनी, नोकर, नोकरानी, दरजी पुलिंग है और उसका स्त्रीलिंग क्या होएगा दरजीन, राजकुमार, उसका स्त्रीलिंग क्या होएगा, राजकुमारी, मालिक क्या होएगा, मालकिन, वैसे ही सेठ, सेठानी, शेर, शेरनी, अध्यापक, अध्यापिका, येस, बहुत सारे ऐसे उधरन हैं, जो शब्द पुलिंग में आते हैं और कुछ अन्या स्ट्रीलिंग में आते हैं जैसे लड़का तो उसका स्ट्रीलिंग क्या हो जाएगा लड़की गायक उसका स्ट्रीलिंग क्या हो जाएगा गायका नाना नानी माता पिता मोर मोरनी ये सब क्या है पुलिंग और स्ट्रीलिंग के उधारण हां जी बच जिन शब्दों से पुरुष या स्त्री होने का पता चलता है उन्हें लिंग कहते हैं। जिन शब्दों से पुरुष या स्त्री होने का पता चलता है। कहा जाता है क्या कहा जाता है उन्हें स्त्री लिंग कहा जाता है। जी बचो जैसा कि हमने पाठ में उपर उधारन में भी बताया गया था। जैसे अब देखो कक्षा में हम लोग हैं लड़के हैं और लड़कियां हैं। लड़के किस में आ जाएंगे? पुलिंग में क्योंकि वो पुरुष जाती से सबंदित हैं। और लड़कियां हैं जो वो किस से सबंदित हैं? वो स्त्री जाती से सबंदित हैं। इसलिए वो किस में आ जाएंगी? स्त्री लिंग में। जो पुरुष जाती में आते हैं उन्हें पुलिंग कहा जाता है। स्त्री लिंग कहाई हांजी बच्चो इस पाठ के माध्यम से हमने यही सीखा कि लिंग किसे कहते हैं लिंग के कितने परकार होते हैं और पूलिंग तथा स्त्री लिंग की क्या परिभाशा है हांजी धन्यावाद बच्चो